वक्र तुन्ड महाकाय सूर्य कोटी समप्रभा निर्विग्नम कुरु मेदेव सर्वकारेशु सर्वदा शिरिगनेशाय नम्हा ओम नमो भगवते वासुदेवाय सत्य नरायन भगवान कीजै सत्य को नरायन के रूप में पूजना ही सत्य नरायन भगवान की पूजा है सत्य नरायन व्रत कथा अलग-लग अध्यायों में छोटी-छोटी कहानियों के माध्यम से बताई गई है कि सत्य का पालन ना करने पर किस परकार की समस्या आती है जीवन में सत्य का पालन, पूरी निस्ठा और सुध रिड़ता के साथ करना चाहिए ऐसा ना करने पर भगवान ना केवल नाराज होते हैं अपीतु, दंड सवरूप, संपत्ती और बंदू बांधों के सुख से वंचित भी कर देते हैं सत्य नरायन की पूजा के लिए दूद, मदू, केला, गंगाजल, तुलसी पत्ता, मेवा मिलाकर पंचामरित बनाया जाता है जो भगवान को अत्यंत प्रिय है, इने परसाद के रूप में फल, मिस्ठान के अतिरिक्त, आटे को भून कर उसमें चीनी मिलाकर एक परसाद बनता है, जिसे पंजीरी कहा जाता है, उसका भी भोग लगता है सत्य नरायन व्रत कता एक समय की बात है, नमिश्या रन्या तीर्थ में शोनी कादी 88 हजार लिश्यों ने शिरी सूत जी से पूछा, हे प्रबु, इस कलजुग में वेद विद्या रहित, मनुश्यों को प्रबु भक्ती किस परकार मिल सकती है, तथा उनका उधार कैसे होगा हे मुनिश्यों कोई ऐसा तब बताए, जिस से थोड़े समय में ही पुन्या मिले और मनवांचित फल भी मिल जाए, इस परकार की कथा सुनने की हम इच्छा रखते हैं, सर्वशास्त्रों के ग्याता सूत जी बोले, हे वैशनवों में पूछे, आप सभी ने प्रानियों के ह हित की बात पूछी है, इसलिए मैं एक ऐसे श्रेष्ट व्रत को आप लोगों को बताऊंगा, जिसे नारज जी ने लक्ष्मी नरायन जी से पूछा था, और लक्ष्मी बती ने मुनिश्रेष्ट नारज जी से कहा था, अब आप इसे ध्यान से सुनिए, एक समय की बात है, योगी राज नारज जी दूसरों के हित की इच्छा लिए, अनेकों लोकों में घूंते हुए, मृत्यों लोक में आ पहुँचे, यहां उन्होंने अनेक योनियों में जन में प्राया, सभी मनुश्यों को अपने कर्मों द्वारा, अनेक दुखों से पीडित देखा, उनका इसी विचार पर मनन करते हुए, वह विश्णू लोक में गए, वहां वह देवों के इच्छ नरायन की स्तुती करने लगे, जिनके हाथों में शंक, चक्र, गदा और पदम थे, गले में वनमाला पहने हुए थे स्तुती करते हुए नारजी बोले, हे भगवन आपत्यान शक्ती से संपन है, मन तथा वानी भी आपको नहीं पा सकती है, आपका आदी, मद्यय तथा अंत नहीं है, निरगुन सबरूप, स्रिस्टी के कारण भगतों के दुख को दूर करने वाले हैं, आपको मेरा नमसकार ह नारजी की स्तुती सुन, विश्णु भगवान बोले, हे मुनी श्रेश्ट, आपके मन में क्या बात है, आप किस काम के लिए पधा रहे हैं, उसे निस संकोच कहो, इस पर नारज मुनी बोले कि मृत्यों लोक में, अनेक योनियों में जन में, मनुश्य अपने कर्मों के दुख्षों से दुखी हो रहे हैं, हे नात, आप मुझ पर दिया रखते हैं, तो बताइए कि वो मनुश्य थोड़े पर्यास से ही अपने दुख्षों से कैसे चुटकारा पा सकते हैं, शिरीहरी बोले, हे नारत, मनुश्यों की बलाई के लिए तुमने बहुत अच्छी ब दोनों में एक दुडलब उत्तम व्रत है, जो पुण्य देने वाला है, आज प्रेमवर शोकर मैं उसे तुमसे कहता हूँ, शिरीहरी के वचन सुन नारत जी बोले कि उस व्रत का फल क्या है, और उसका विदान क्या है, ये व्रत किस ने किया था, इस व्रत को किस दिन करना चाहिए, सबी कुछ विस्तार से बताएं, नारत की बात सुनकर शिरीहरी बोले, दुख वाशोक को दूर करने वाला, ये सबी स्थानों पर विजे दिलाने वाला है, मानव को भक्ति वा श्रद्धा के साथ, शाम को शिर सत्य नरायन की पूजा धरम परायन होकर ब्रामनों वा बंदूओं के साथ करनी चाहिए, भक्ति भाव से ही नैवेद्य, केले का फल, घी, दूद और गेहुं का आटा सवाया ले, गेहुं के स्थान पर साथी का आटा शक्कर जांगुड लेकर वा सभी भक्षन योग्य पदार्थों को मिलाकर भगवान का भोग लगाए, ब्रामनों सहीत बंदूबाद्वों को भी भोजन कराए, उसके बाद स्वैम भोजन करें, भजन कीर्तन के साथ भगवान की भक्ति में लीन हो जाएं, इस तरह से सत्य नरायन भगवान का ये वरत करने से मनुश्य की सारी इच्छाएं निश्चित रूप से पूरी होती हैं, इस कलिकाल अर्थात कल युग में मुरित्यू लोक में मोक्ष का यही एक सरल उपाई बताया गया है, शीरी सत्य नरायन वरत कथा का पहला अध्याय संपूर्ण, शीरी सत्य नरायन भगवान की वरत कथा का दूसरा अध्याय, सूद्ची बोले हे रिशियो जिसने पहले समय में इस वरत को किया था, उसका इतिहास कहता हूं, त्यान से सुनो, सुन्दर काशिपूरी नगरी में एक अत्यांत निर्धन ब्र प्यास से प्रशान वै, धर्ती पर गूमता रहता था, ब्रामनों से प्रेम करने वाले भगवान ने एक दिन ब्रामन का वेश धारन कर, उसके पास जाकर पूछा, हे विप्र, नित्ते दुखी होकर, तुम प्रित्री पर क्यूं घूमते हो, दीन ब्रामन बोला, मैं ब्रामन हूँ, बिक्षा के लिए धर्ती पर गूमता रहता हूँ, हे भगवान, जदी आप इसका कोई उपाय जानते हो, तो बताए, ब्रित्र ब्रामन कहता है, कि सत्य नरायन भगवान मनो वांचित फल देने वाले हैं, इसलिए तुम उनका पूजन करो, इसे करने से मनु अंतर ध्यान हो गए, ब्रामन मन ही मन सोचने लगा, जिस वरत को पृत्र ब्रामन करने को कह गए हैं, मैं उसे जुरूर करूँगा, ये निश्च्य करने के बाद उसे रात में नीन नहीं आई, वे सवेरे उठकर सत्य नरायन भगवान के वरत का निश्च्य कर बिक्षा के चला गया, उस दिन निर्दन ब्रामन को बिक्षा में बहुत दन मिला, जिससे उसने बंदू बांदों के साथ मिलकर शिरी सत्य नरायन भगवान का वरत संपन किया, भगवान सत्य नरायन का वरत संपन करने के बाद वे निर्दन ब्रामन सभी दुखों से चूट गया, और अनेग परकार की संपत्तियों से युक्त हो गया। उसी समय से यह ब्राह्मन हर माई इस व्रत को करने लगा। इस तरह से सत्य नरायन भगवान के व्रत को जो मनुश्य करेगा, वे सभी परकार के पापों से छूट कर मौक्ष को प्रापत होगा। जो मनुश्य इस व्रत को करेगा वे भी सबी दुखों से मुक्त हो जाएगा। सूच जी बोले कि इस तरह से नारज जी से नरायन जी का कहा हुआ शीर सत्त नरायन व्रत को मैंने तुम से कहा। हे विप्रों मैं अब और क्या कहूं। रिशी बोले हे मुनिवर संसार में उस विप्र से सुनकर और किस किस ने इस व्रत को किया हम सब इस बात को सुनना चाते हैं। इसके लिए हमारे मन में श्रद्दा का भाव है। सूच जी बोले हे मुनियों जिस जिस ने इस व्रत को किया है वे सब सुनो। एक समय वही विप्र धन वा एश्वर्य के अंसार अपने बंदू बांधों के साथ इस वरत को करने को तयार हुआ। उसी समय एक लकडी बेचने वाला बूड़ा आदमी आया और लकडियां बहार रखकर अंदर ब्रामन के घर में गया। प्यास से दुखी वे लकड हारा उनको वरत करते देख विप्र को नमस्कार कर पूछने लगा आप यह क्या कर रहे हैं तथा इसे करने से क्या फल मिलेगा। क्रिपया मुझे भी बताएं। ब्रामन ने कहा कि सबी मनो कामनाओं को पूरा करने वाला यह सत्यनरायन भगवान का वरत है। इनकी क्रिपा से ही मेरे घर में धन धान्या आदी की वृद्धी हुई है। विप्र से सत्यनरायन वरत के बारे में जानकर लकड़हरा बहुत परसन हुआ। चर्नामित लेकर वापरसाद खाने के बाद वै अपने घर गया। लकड हारे ने अपने मन में संकल्ब किया कि आज लकडी बेचने से जो धन मिलेगा उसी से शिर सत्तर नरायन भगवान का उत्तम व्रत करूँगा. मन में इस विचार को ले बुड़ा आदमी सिर पर लकडियां रखकर उस नगर में बेचने गया जहां धनी लोग जादा रहते थे. उस नगर में उसे अपनी लकडियों का दाम पहले से चार गुना अधिक मिलता है. बुड़ा परसंता के साथ दाम लेकर केले, शक्कर, घी, दूद, दही, तता गेहूं का आटाले और सत्ते नरायन भगवान के व्रत की अन्यस मग्रियां लेकर अपने घर गया. वहां उसने अपने बंदु बांदों को बुलाकर विदी विदान से सत्ते नरायन भगवान का पूजन और व्रत किया. इस व्रत के परभाव से वह बुड़ा, लकड़हारा धन, पूत्र आदी से युक्त होकर, संसार के समझ सुप होकर, अंत काल में बैकुंट धाम चला ग सत्य नरायन भगवान की व्रत कथा का तीसरा अध्याए. सूच जी बोले, हे श्रेश्ट मुनियों, अब आगे की कथा कहता हूं, पहले समय में उलका मुख नाम का एक बुद्धी मान राजा था, वे सत्य वक्ता और जितेंद्रिय था, प्रतिदीन देव स्थानों पर जात उनके कस्ट दूर करता था, उनकी पत्नी कमल के समान मुख वाली तथा सती साधवी थी, बदरशिला नदी के टट पर उन दोनों ने शिसत्य नरायन भगवान का व्रत किया, उसी समय साधू नाम का एक वैश्या आया, उसके पास व्यपार करने के लिए बहुत सा धन भी था राजा को व्रत करते देखकर वैव विनय के साथ पूछने लगा, हे राजन बक्ती भाव से पून होकर आप यह क्या कर रहे हैं, मैं सुनने की इच्छा रखता हूँ, तो आप मुझे बताएं राजा बोला, हे सादू, अपने बंदो बांदों के साथ पुत्तरादी की प्राप्ती के लिए शिस्सत्य नरायन भगवान का व्रत वपूजन कर रहा हूँ, राजा के वचन सुन सादू, आदर से बोला, हे राजन, मुझे इस व्रत का सारा विधान कईए, आपके कथना अ मैं भी इस व्रत को करूँगा, मेरे भी संतान नहीं है, और इस व्रत को करने से निश्चित रूप से मुझे संतान की प्राप्ती होगी, राजा से व्रत का सारा विधान सुन, वे पार से नरिवित हो, वे अपने घर गया, सादू वैश्य ने अपनी पत्नी को संतान देने इस व्रत का वर्नन कह सुनाया, और कहा कि जब मेरी संतान होगी, तब मैं इस व्रत को करूँगा, सादू ने इस तरह के वचन अपनी पत्नी लीलावती से कहे, एक दिन लीलावती पती के साथ अनंदित हो, संसारिक धरम से परवित होकर, सत्य नरायन भग्मान की कृपा से गरवती हो गई, दस्वे महिने में उसके गरव से एक सुन्दर कन्या ने जनम लिया, दिनों दिन वे ऐसे बढ़ने लगी, जैसे की शुकल पक्ष का चंदरमा बढ़ता है, माता पिता ने अपनी कन्या का नाम कलावती रखा, एक दिन लीलावती ने मीठे शब्दों से सादू गोला कि हे प्रिये, इस व्रत को मैं उसके विवाहा पर करूँगा, इस परकार अपनी पत्नी को आश्वासन दे कर वे नगर को चला गया, कलावती पिता के घर में रहे व्रिद्धी को प्रापत हो गई, सादू ने एक बार नगर में अपनी कन्या को सक्यों के साथ देखा, तो तुरंथ ही दूद को बुलाया और कहा कि मेरी कन्या के योग्यावर देख कर आओ, सादू की बात सुनकर दूद कंचन नगर में पहुँचा, और वहां देख भालकर लड़की के सुयोग्या वनिक पुत्र को ले आया, सुयोग्या लड़के को देख, सादू न बंदू बांदवों को बुलाकर अपनी पुत्री का विवा कर दिया, लेकिन दुर्भाग्या की बात ये कि सादू ने अभी भी शिर्सत्य नरैन भगवान का वरत नहीं किया, इस पर शिरी भगवान करोधित हो गए, और श्राब दिया कि सादू को अत्यदिक दुख मिले, अपने कारिय में खुशल सादू बनिया, जमाई को लेकर समुत्र के पास्थित रतना सारपूर नगर में गया, वहां जाकर दमाज ससुर दोनों मिलकर चंदर केतू राजा के नगर में विपार करने लगे, एक दिन भगवान सत्य नरैन की माया से एक चोर राजा का धन चु अपना पीछा करते देख चुराया हुए धन वहां रग दिया, जहां सादू अपने जमाई के साथ ठहरा हुआ था, राजा के स्पाईयों ने सादू वैश्य के पास राजा का धन पड़ा देखा, तो ससुर जमाई दोनों को बांद कर परसंता से राजा के पास ले गए, औ और कहा कि हम दोनों चोर पकड़ लाए हैं आप आगे की कारेवाही की आग्या दें। राजा की आग्या से उन दोनों को कटिन कारावास में डाल दिया गया और उनका सारा धन भी उनसे छीन लिया गया। पिंता में कलावती एक ब्रामन के गर गई वहां उसने शी सत्य नरायन भगवान का वरत होते देखा फिर कथा भी सुनी वह परसाद ग्रहन कर रात को घर वापिस आई। माता ने कलावती से पूछा हे पुत्री अब तक तुम कहां रही तेरे मन में क्या है। कलावती ने अपनी माता से कहा हे माता मैंने एक ब्रामन के गर में शी सत्य नरायन भगवान का वरत देखा है। कन्या के वचन सुनते ही लीलावती भगवान के पूजन की त्यारी करने लगी। लीलावती ने परिवारवा बंदूं सहित सत्य नरायन भगवान का पूजन किया और उनसे वर मांगा कि मेरे पती तथा जमाई शीगर घर आ जाए। साथ ही यह भी प्रात्ना की कि हम सब का अपराद क्षमा करें। शी सत्य नरायन भगवान इस वरत से संतूस्ठ हो गए और राजा चंदर केतु को सपने में दर्शन दे कहा कि हे राजन तुम उन दोनों वैशियों को छोड़ दो और तुमने उनका जो धन लिया है उसे पस कर दो अगर ऐसा नहीं किया तो मैं तुमारा धन राज्य वसंतान सभी नस्ट कर दूँगा। राजा को ये कहकर वैं अंतर ध्यान होगे। प्राता काल सवा में राजा ने अपना सपना सुनाया फिर बोले कि वनिक पुत्रों को कैट से मुक्त कर दो। दोनों ने आते ह राजा को परनाम किया राजा मीठी वानी से बोला हे महानुबावो भाग्यवर्श ऐसा कठिन दुख तुमें प्रापत हुआ है लेकिन अब कोई भै नहीं है। ऐसा कह राजा ने उन दोनों को ने वस्तर अभूशन पहनाए जितना धन लिया था उससे दुगना धन वापि किया और दोनों वैशे अपने घर को चल दिये। शी सत्य नरायन व्रत कथा का तीसरा अध्याय संपून सत्य नरायन भगवान की व्रत कथा का चोथा अध्याय सूची बोले वैशे ने मंगलाचार कर अपनी यात्रा अरम की और अपने नगर की और चल दिया। थोड़ी ने उनसे पूछा, हे सादू तेरी नाव में क्या है? अभिमानी वनिक हस्ता हुआ बोला, हे धन्डी आप क्यों पूछते हो? क्या धन लेने की इच्छा है? मेरी नाव में तो बेलवा पत्ते भरे हुए हैं. वैशिय के कठोर वचन सुनकर वगवान बोले, तुमारा वचन सत्य हो. धन्डी ऐसे वचन कहे, वहां से दूर चले गए, कुछ दूर जाकर समुद्र के किनारे बैठ के. धन्डी के जाने के बाद सादू वैशिय ने निक्तिय किरिया के पशात, नाव को उंची उठी देख, अचंबा माना और नाव में बेल पत्ते देखकर वै मुर्चित होकर जमीन पर गिर गया. मुर्चा खुलने पर वै अत्यंद शोक करने लगा, तब उसका दमाद बोला कि आप शोक ना करें, यह धन्डी का शाप है, इसलिए हमें उनकी शार्ण में जाना चाहिए, तब ही हम सत्यवचन कहे थे, उनके लिए मुझे एक शमा करें, ऐसा कहकर वै महान शोकातुर हो रोने लगा, तब धन्डी भगवान बोले है वनिक पुत्र, मेरी आज्या से बार बार तुमें दुख प्रापत हुआ है, तु मेरी पूजा से विमुख हुआ है, सादु बोला है मेरी रक्षा करो, और पहले के समान नोका में धन भर दो, सादु वैश्या के भक्ति पूरवक बचन सुनकर, भगवान पर सन हो गए, और उसकी इच्छा अनुसार वर्दान देकर अंतर ध्यान हो गए, ससुर जमाई जव नाब पर आये, तो नाब धन से भरी हुई थी, फि दिया, दूद सादु की पत्नी को परनाम कर कहने लगा, कि सादु अपने दमाद से नगर के निकट आ गए है, दूद की बास सुनकर, सादु की पत्नी लीलावती ने बड़े हर्ष के साथ सत्तन अर्य भगवान का पूजन कर, अपनी पुत्री कलावती से कहा, कि मैं अपने पती के धर्षन को जाती हूँ, तू कार्य पूर्ण कर शिगर आ जाना, माता के ऐसे वचन सुन, कलावती जल्दी में परसाथ छोड़कर, अपने पती के पास चली, परसाथ की अवग्या के करण, शिर सत्तन अर्य भगवान रूस्ट हो गए, और नाव सहित उसके पती को प मुझसे या मेरे परिवार से जो भूल हुई है, उसे क्षमा करें, सादू के दीन वचन सुनकर, शिर सत्तन अर्य भगवान परसन हो गए, और अकाश्वानी हुई, हे सादू, तेरी कन्या मेरे परसाथ को छोड़कर आई है, इसलिए उसका पती अद्रिश्य हो गया है, दर्शन किये, उसके बाद सादू अपने बंदू बांदों से शिर सत्तन अर्य भगवान का विदी विदान से पूजन करने लगा, इस लोग का सुख बोकर अंत में स्वरक को चला गया, शिर सत्तन अर्य वरत कथा का चोथा आद्याय संपून, शिर सत्तन अर्य भगवान की प्रजापालन मेलीन तुंग दवज नाम का एक राजा था उसने भी भगवान का परसात्या कर बहुत ही दुख पाया। अभिवान वश राजा ने उन्हें देख कर ना वहां गया ना भगवान को नमशकार किया। अभगवान की कृपा से सब कुछ पहले जैसा हो गया। दिरकाल तक सुख भोगने के पाथ मन्नो प्राथ उसे स्वर्व की प्राप्ति हुई। जो मनुश्य इस परमदुर लवरत को करेगा वगवान सत्यनरायन की अनकमपा से उसे धन धान्य की प्राप्ति होगी। निर्दन धनी होता है, संतान हीन मनुश्य को संतान सुख मिलता है और सारे मनोरत पूरन होने पर मानव अंत में बैकुंट धाम को जाता है। सूख जी बोले, जिनों ने पहले इस वरत को किया है, अब उनके दूसरे जनम की क्यथा कहता हूँ। बृद शतानन ब्रामन ने सुधामा का जनम लेकर मौक्ष प्रापत किया। लकड़हारे ने अगले जनम में निशाद बनकर मौक्ष प्रापत किया। उलका मुक नाम का राजा धशरत होकर बैकुंट गिया। सादु नाम के वैशे ने मौर्दवज बनकर अपने पुत्र को आरे से चीर कर मौक्ष पाया। महारा तुंगदवज ने स्वेंबू होकर भगवान के भक्ती जुक्त करम कर मौक्ष पाया। शीर सत्य नायन व्रक्त कथा का पाच्वा धै संपून। शीर सत्य नायन भगवान की जय। शीर सत्य नायन भगवान की आरती। जय लक्षमी रमना। रतन जडित सिंगासन अदबुत छवी राजे। नारद करत निराजन घंटा द्वनिवाजे। जय लक्षमी रमना। प्रगट बये कलिकारन द्विच को दरस दियो। बूडे ब्रामन भनेकर कंचन महल कियो। जय लक्षमी रमना। दुर भल भील की रात जिन पर कृपा करी। चंद्र चूड एक राजा तिन की विपत्ति हरी। जय लक्षमी रमना। वैश्य मनोरत पायो। श्रथा तजदीनी। सोफल भोग्यो प्रभुजी। फिर अस्तुति कीनी। जय लक्षमी रमना। भाव भक्ति के कारण। चिन चिन रूप धर्यो। शद्धा धारन कीनी। तिन को काज सर्यो। जय लक्षमी रमना। ग्वाल बाल संग राजा। वन में भक्ति करी। मन वांचित फल दीनो। दीन दयालु हरी। जय लक्षमी रमना। चड़त परसाद सवायो। कदली फल मेवा। दूप दीप तुलसी से। राजी सत्य देवा। जय लक्षमी रमना। सत्य नारायन जी की आरती। जो कोई नरिगावे। कहत शीवानन्द स्वामी। मन वांचित फल पावे। जय लक्षमी रमना। सत्य नारायन भगवान की जय। ओम नमो भगवते वासु देवाए। क्नुट में भगवान च्थमी रमना लमना की जय। क्षमी रमना की जय।